हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। केंद्रीय विद्यालय शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी, इसके अलावा भी जो है कई vacancy है। फीस बिल्कुल भी आप लोगों को नहीं देनी है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहेंगे बिना परीक्षा के आप यहाँ शिक्षक बन सकते हैं। सैलरी जो है यहाँ पीजीटी के टीचर्स की 32,500 है। बाकी जो है केंद्रीय विद्यालय में हम देखते हैं कि पीजीटी के टीचर्स की जो सैलरी है 26,000 के अबव रहती है। यहाँ पर जो है सैलरी काफी ज्यादा है 32,500। तो सरकारी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में जो है काम करने का ये बहुत ही जो है अच्छा मौका रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं आ, सभी पोस्ट में कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है, कैसे जो है अप्लाई करना है, सारी चीजें समझेंगे। केंद्रीय विद्यालय उखरूल से जो है vacancy आई है, एग्जाम नहीं है, केवल इंटरव्यू रहेगा। 7 मार्च 2024 को जो है ये एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। केवल इंटरव्यू के लिए आपको जाना है 18 मार्च 2024 को 8:30 बजे। तो देख लेते हैं सब्जेक्ट, ये विज्ञान यहाँ पर जो है गलत लिख दिया है। स्नातकोत्तर शिक्षक पीजीटी में इंग्लिश, हिंदी, गणित, भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, कंप्यूटर, यहाँ पर कॉमा आएगा, और विज्ञान, इसकी vacancy है। योग्यता यहाँ पर पीजीटी के लिए कहा है 50% अंकों के साथ में मास्टर डिग्री होना चाहिए और एचएड पारिश्रमिक आनुपातिक आधार पर यहाँ पर सैलरी प्रति माह बत्तीस हजार पांच सौ, thirty two thousand five hundred monthly यहाँ पर पेमेंट रहेगी। टीजीटी के टीचर्स की सैलरी अलग है, सब्जेक्ट देख लेते हैं पहले। योग्यता यहाँ पर लिखा है टीजीटी के टीचर्स के लिए 50% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, साथ में बीएड होना चाहिए। संस्कृत, इंग्लिश की है, सामाजिक विज्ञान, गणित और विज्ञान की vacancy है। स्नातक, बीएड और साथ में सीबीएसई के द्वारा आयोजित सी टेट paper 2 में उत्तीर्ण होना, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि पीजीटी के लिए यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट आपका इन सब्जेक्ट में होना जरूरी है 50% मार्क्स के साथ में। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए 50% मार्क्स में ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और सीटेट paper 2 आपका क्वालिफाई होना चाहिए। टीजीटी के लिए सैलरी है 31,250। प्राथमिक शिक्षक पीआरटी के लिए, प्राइमरी टीचर्स के लिए ट्वेल्थ में 50% मार्क्स आपके होने चाहिए और जेबीटी, डीएलएड वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, बीटीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं, एसटीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट प्राइमरी लेवल का यानी 1 टू 5 का जो है आपका क्वालिफाई होना चाहिए।
अब देखिए, जैसे कि हम देखते हैं कि बाकी जो केंद्रीय विद्यालय है वहाँ पर जो पीजीटी के Teachers की सैलरी रहती है वो यहाँ पर प्राइमरी Teachers की है। म्यूजिक Teachers की vacancy है पीआरटी में, तो इसमें भी जो है 50 प्रतिशत के साथ वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय प्रमाण पत्र अंक या 50 प्रतिशत अंकों के साथ में इंटरमीडिएट ट्वेल्थ या फिर इसके समकक्ष और संगीत में जो है स्नातक डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है कंप्यूटर टीचर की जो vacancy है जिसमें आरई या बीटेक कंप्यूटर साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने किसी भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की है और साथ में आपके पास जो है डिप्लोमा है कंप्यूटर में, तो आप अप्लाई बिल्कुल कर पाएँगे। हार्डवेयर में प्रशिक्षण और अनुभव रखने वालों को प्राथमिकता दी जाएगी। कंप्यूटर टीचर की सैलरी जो है thirty one thousand two hundred fifty है। उसके बाद योग शिक्षक की vacancy है जिसमें योग में आपका स्नातक डिग्री एक वर्ष का मांगा गया है। Twenty six thousand two hundred fifty यहाँ पर योग शिक्षक की है। खेल प्रशिक्षक की vacancy है, बीपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। काउंसलर की vacancy है जिसमें बीए या बीएससी आपकी psychology में और साथ में काउंसलिंग में एक साल का डिप्लोमा। सैलरी आप देख लें काउंसलर की thirty one thousand two hundred fifty. तो सैलरी जो है सभी की अलग अलग है। नेक्स्ट जो है विशेष शिक्षक योग्यता, जिसमें बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं आपको। स्पेशल एजुकेटर टीचर के लिए ट्वेल्थ पास किया है तो दो साल का डीएड विकलांगता किसी भी श्रेणी में विशेष शिक्षा, या फिर ट्वेल्थ आपका और साथ में विकलांगता की किसी भी श्रेणी में विशेष शिक्षा में एक वर्षीय डिप्लोमा। नेक्स्ट जो ऑप्शन है, अगर आपने इनमें से ये नहीं किया है तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा में छह महीने के प्रमाणन पाठ्यक्रम के साथ समुदाय आधारित पुनर्वास में डिप्लोमा। तो बहुत सारे ऑप्शन जो है यहाँ पर आप यहाँ रहते हैं। यानी डिग्री डिप्लोमा अगर आपके पास है विकलांगता की किसी भी श्रेणी का विशेष शिक्षा में, तो बिल्कुल अप्लाई आप कर पाएँगे। सैलरी जो है यहाँ पर इसकी twenty six thousand two hundred fifty है। नर्स की vacancy है जिसमें A N M, G N M, diploma nursing में डिग्री। तो नर्स के लिए जो है यहाँ पर पर डे सैलरी यहाँ पर ये देंगे, ठीक है, सेवन फिफ्टी। सभी पदों के लिए जरूरी है कंप्यूटर एप्लीकेशन का नॉलेज जो है वो आजकल सभी स्टूडेंट्स को रहती ही है, और अंग्रेजी और हिंदी दोनों में जो है पढ़ाने में दक्षता। वॉक इन इंटरव्यू के लिए जो है पंजीकरण ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में रहेगा। सभी उम्मीदवारों को नीचे दिए गए लिंक पर अपना ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। ऑनलाइन पंजीकरण की last date जो है वो 17 मार्च 2024 रहेगी। तो इंटरव्यू की जो date है आपकी 18 मार्च है और last date जो है 17 मार्च रहेगी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की, ठीक है। बाकी अगर कोई ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हैं तो जिस दिन इंटरव्यू रहेगा उस दिन आप समय से पहले पहुँच जाएँ रजिस्ट्रेशन के लिए।
vacancy जो है केंद्रीय विद्यालय उखरूल से है और उखरूल जो है कहाँ पर है, तो यहाँ पर आपको दिखेगा उखरूल जो है वो मणिपुर में है, ठीक है। अब ऐसी जगह है तभी जो है इन्होंने सैलरी जो है बाकी केंद्रीय विद्यालय के मुकाबले यहाँ पर ज्यादा दी है। ऑनलाइन पंजीकरण के लिए जो है ये फॉर्म है, इस पर आप क्लिक कर लें, ठीक है। बाकी जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा। चलिए मेन वेबसाइट पर सबसे पहले देखेंगे केंद्रीय विद्यालय उखरूल की जैसे ही आते हैं नीचे आएंगे, अनाउंसमेंट व्यू ऑल पर क्लिक कर लेंगे, जहां पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी मिल जाएगा और साथ में नोटिफिकेशन भी चेक आप कर सकते हैं। तो interview notice for contractual teacher for the post of PGT, TGT, PRT, computer instructor, yoga teacher, sports coach, counsellor, special educator and nurse, ठीक है। इंग्लिश में आप अलग देख सकते हैं, जो कैंडिडेट हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी में देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है एप्लीकेशन फॉर्म, अब अलग-अलग है यहाँ पर, पीजीटी के लिए अलग है, टीजीटी के लिए अलग है, पीआरटी के लिए अलग है और नॉन टीचिंग स्टाफ की अलग है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, सेवन, सीरियल नंबर सेवन तक जो है इसी के बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोग ओपन कर लेंगे, जैसे पीजीटी की पोस्ट के लिए अलग है तो इसी को अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यही फॉर्म आप लोगों को डाउनलोड करना है, फिल करना है। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं तो लिंक के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, वहां आप लोगों को लिंक मिल जाएगा स्कूल की मेन वेबसाइट का, उस पर क्लिक करेंगे आप तो डायरेक्ट जो है ये पेज ओपन होगा अनाउंसमेंट सेक्शन का, ठीक है। और application form PGT, TGT, PRT जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेंगे। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड में आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो date ध्यान रखिएगा, फीस कोई लग नहीं रही है, एग्जाम नहीं है, केवल इंटरव्यू है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.